ग्यान येग्य की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। आईए अब सीखते हैं पासवर्ट चेंज करना। किनी भी कारणों से अगर आप अपना पासवर्ट चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रोसेस बहुत ही आसान है। उसके लिए सबसे पहले आपको अपना आईडी ओपन करना होगा। जैसे यहाँ पर हमने अपना इमेल डाउपन करके रखा हुआ है। इसके बाद जहाँ पर आपका नाम या यूजर नेम लिखा होता है वहाँ पर आप जाकर क्लिक करें। और उसके बाद आप जाएं अकाउंन सेटिंगस में यहाँ जाकर क्लिक कर दें। अब आपको आपकी personal settings यहाँ पर नजर आएंगी और security वाले line में आपको दिखेगा 3-4-5 चीज़ें दी हुई हैं सबसे उपर है changing your password हम password बदलना चाहते हैं तो इस पर जाकर के click कर दें अब सबसे पहला जो option है वो है current password का तो यहाँ पर जो password आप अभी इस्तमाल कर रहे हैं वो यहाँ पर डाल दें इसके बाद अब जो नया password आप चाहते हैं वो यहाँ पर type कर दें same password आपको यहाँ पर नया password confirm करने के लिए डालना है इसके बाद इसे save कर दें यह देखिए यहाँ पर message आगया your new password has been saved इस पर आप ok कर दें अब आपका password change हो गया है और आपको ध्यान रखना होगा कि अब जब भी आप अपना ID open करना चाहेंगे तो आपको नया password डालना होगा अगर आप पुराना password डालते हैं तो वो accept नहीं किया जाएगा